हर्मन बावेजा को तो आप सभी जानते ही होंगे इन्हें रितिक का हम शुक्ले भी कहा जाता रहा है लेकिन क्या आपने कभी गौर किया कि वो कहां गायब हो गए हैं और किस हाल में हैं दरसल हर्मन बावेजा हाल ही में बानरा एक रेस्त्रा के बाहर स्पॉर्ट किये गए इस दोरान उन्हें पहचान पाना मुश्किल हो रहा था मोटा पे के कारण वे अपनी उम्र से डबल के दिखाई दे रहे थे बता दें कि हर्मन ने 9 साल पहले यानी 2008 में पापा हैरी बावेजा की फिल्म लव स्टोरी 2050 से बलेवुड देब्यू किया था जिसमें उनकी हीरोईन प्रियंका चोपड़ा थी एक रिपोर्ट के आधार पर एक खबर आई थी कि लव स्टोरी 2050 के सेट पर हर्मन और प्रियंका का अफेर शुरू हुआ था दोनों करीब 5 साल तक रिलेशनशिप में रहे प्रियंका और हर्मन ने एक दूसरे को लंबे समय तब डेट किया लेकिन उनकी लव स्टोरी नाकामियाब रही और दोनों का ब्रेक अफ हो गया हर्मन की पहली फिल्म बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप साबित हुई हाला कि इसने अपनी लागत निकाल ली थी इसके बाद हर्मन विट्री 2009, वहाट्स योर राशी 2009 और धिश्कियाओं 2014 में नजर आए लेकिन इन में से एक भी फिल्म बॉक्स ओफिस पर नहीं चली हर्मन ने पंजाबी एनिमेटेड फिल्म चार साहिब जादे में वोईस ओवर भी किया था वैसे तो हर्मन ने अपने करियर में मातर पांच फिल्मों में काम किया है कर दो हर्मन ने एक भी किया है